नमस्कार, India News Sports में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रोहित पुनेठा। पाकिस्तान क्रिकेट तो वैसे भी बहुत सारी परेशानियों से जूझ रहा है, टीम परफॉर्म नहीं कर पा रही है, खिलाड़ी कंट्रोवर्सीज में फंसते जा रहे हैं। अब एक और दिक्कत का सामना कर रहा है पाकिस्तान क्रिकेट, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड, और वो दिक्कत है कि कोई भी इंटरनेशनल कोच, कोई भी रिकॉग्नाइज्ड कोच जो है विदेशी कोच, वो पाकिस्तान आने के लिए, पाकिस्तान की टीम को कोचिंग देने के लिए तैयार नहीं है। अभी हमने देखा हाल फिलहाल में जिस तरह की क्रिकेट जो पाकिस्तान के खिलाड़ी है वो खेल रहे हैं, उसने सवाल खड़े हैं खड़े किए हैं पाकिस्तानी क्रिकेट को लेकर। बीच में बहुत ज़्यादा PCB में प्लस माइनस भी हुआ था, जिसके बाद जो PCB की बॉडी है उसको चेंज किया गया। पहले रमीज़ राजा PCB के चीफ हुआ करते थे, लेकिन अब नज्म सेठी आ गए हैं। शाहिद आफरीदी जो कि एक विस्फोटक बल्लेबाज रहे पाकिस्तान के, वो भी सिलेक्शन कमेटी को अब संभाल रहे हैं, सिलेक्शन कमेटी को। तो, तो चेंजेस किए गए हैं, लेकिन अब जो चेंज होकर नए ऑफिशियल्स आए हैं उनके सामने दिक्कत यह है कि जब भी वो किसी विदेशी कोच से कांटेक्ट करने की कोशिश करते हैं कि आओ भैया पाकिस्तानी टीम को आप हेड करो, पाकिस्तानी टीम को कोच करो, उनको अच्छे से सिखाओ, तो विदेशी जो कोचेज हैं वो आने को तैयार नहीं है। और इसीलिए पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज और पूर्व कप्तान वसीम Akram ने इसके पीछे वजह बताई। वो कह रहे हैं कि पाकिस्तानी क्रिकेट में इतनी डिफिकल्टीज हैं, इतनी परेशानियां हैं, इतनी पॉलिटिक्स है, इतनी राजनीति है कि कोई भी विदेशी कोच यहां कर फंसना नहीं चाहता है। उनका यह भी कहना है कि अब आप इसी बात से अंदाजा लगा लीजिए कि अभी रिसेंट में हुआ क्या कि मिकी आर्थर जो कि पाकिस्तान के कोच रह चुके हैं, 2016 से 2019 तक वो पाकिस्तान के कोच रहे थे, वो भी अब पाकिस्तानी टीम को आकर कोच करने के लिए रेडी नहीं है। वो ये जरूर कहते हैं कि मैं कंसल्टेंसी दे दूंगा, लेकिन मैं पाकिस्तान नहीं आऊंगा, मैं बाहर रहूंगा और वहां से आकर मैं कंसल्टेंसी दे सकता हूं। लेकिन जो पाकिस्तान के मौजूदा PCB के चीफ हैं नज्म सेठी, उनकी कोशिश यही है कि मिकी आर्थर को लेकर आया जाए ताकि वो पाकिस्तानी टीम को वापस कोच करें, लौट सकें ट्रैक पर पाकिस्तान की टीम। लेकिन दरअसल मिकी आर्थर का जो था, जो एक अनुभव है पाकिस्तान की क्रिकेट टीम के साथ, वो बड़ा कड़वा रहा था। 2016 से 2019 तक तो उन्होंने पाकिस्तानी टीम को कोच किया, लेकिन जब उनको हटाया गया, जब उनकी विदाई हुई, तो वो वाला एपिसोड बड़ा कड़वा था। उस टाइम 2019 का वर्ल्ड कप चल रहा था और उस वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ने चार मैच जीते भी थे, लेकिन सेमीफाइनल में पाकिस्तान की टीम नहीं पहुंच पाई थी। और इसके बाद बड़े अपमानजनक तरीके से विदाई कर दी गई थी, उनको हटा दिया गया था, निकाल दिया गया था मिकी आर्थर को। और शायद यही बात है मिकी आर्थर जिसको भूले नहीं है, इसीलिए वो पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को अब कोच करने से वो मना कर रहे हैं। दरअसल इसी बात का जिक्र वसीम Akram ने भी किया है कि कोई भी स्थायित्व नहीं है, बहुत सारी if and buts रहते हैं उन लोगों के मन में जो कि पाकिस्तान जिनको भी कांटेक्ट कर रहा है कोच के लिए। तो जब तक पाकिस्तानी टीम में जो जो PCB है उसमें स्थायित्व नहीं आएगा, जब तक किसी तरह की कोई गारंटी कोच को बाहर से अगर आप लाना चाहते हैं विदेशी कोच, उसको नहीं दी जाएगी, तब तक इस तरह की परिस्थितियां बनती रहेंगी। तब तक बाहर का कोई भी कोच पाकिस्तान आकर आपको कोच करने के लिए रेडी नहीं होगा। तो मिकी आर्थर से कोशिश तो की जा रही है, हालांकि अभी लगातार कोशिश है कि मिकी आर्थर को पाकिस्तानी टीम का कोच बना लिया जाए, लेकिन वो रेडी नहीं हो रहे हैं। इसके पीछे एक वजह यह भी मानी जा रही है क्योंकि अभी इंग्लैंड की काउंटी cricket में वो डर्बी शायर को कोच कर रहे हैं, तो ऐसे में डर्बी शायर का जो जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको ब्रीच करके अगर वो पाकिस्तान के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर भी लेते हैं मान लीजिए, तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इस बात की गारंटी देने को तैयार नहीं है कि वो उनको लंबे समय तक अपने साथ रखेगा या लंबे समय तक उनको टीम को कोच करने के लिए दिया जाएगा। अब किसी भी कोच के लिए ऐसे मामले में इस नाजुक मोड़ पर निर्णय लेना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि देखिए कोचिंग ऐसा तो है नहीं कि रातों रात आपने आज किसी को कोच किया और कल से वो रन बनाने लगे, कल से वो फील्डिंग करने लगे, ऐसा नहीं। ये एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है। तो इसीलिए कोई भी कोच बहुत शॉर्ट टर्म के लिए किसी टी, टीम को कोच नहीं करना चाहेगा। तो यही एक मुझे लगता है कि प्रॉब्लम है मिकी आर्थर के सामने। अगर नज्म सेठी जो कि फिलहाल PCB के चीफ हैं, वो जो पिछले कड़वे अनुभव हैं मिकी आर्थर के, उनको बुलाने में कामयाब रहते हैं और किसी तरह की कोई गारंटी अगर वो देते हैं मिकी आर्थर को कि हाँ एज ए कोच उनका जो कार्यकाल है वो लंबा रहेगा, उनको उनके हिसाब से जो ट्रेनिंग है वो खिलाड़ियों को देने दी जाएगी, उनके हिसाब से शेड्यूल करने दिया जाएगा, तो बेहद संभव है कि मिकी आर्थर आए। अदरवाइज वसीम Akram को तो नहीं लगता है कि कोई भी विदेशी कोच पाकिस्तान आकर पाकिस्तान के खिलाड़ियों को ट्रेन करेगा।